हे स्टूडेंट्स हे स्टूडेंट्स, मैं पंकज पांडे एक बार फिर आप सभी के लिए अपनी नई वीडियो के साथ आ गया हूँ। आज की इस वीडियो में मैं इंटरमीडिएट के उन स्टूडेंट्स के बारे में बताने जा रहा हूँ जो पीसीबी ब्रांच से अपना इंटरमीडिएट कर रहे हैं। पीसीबी का मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी से जो अपना इंटरमीडिएट कर रहे हैं या इलेवेंथ में हैं या टेंथ के बाद करने की सोच रहे हैं, तो वो इंटरमीडिएट के बाद कौन सा कोर्स चूज करें जिस कोर्स में वो अपना कैरियर बेहतर बना सकते हैं। तो देखते हैं कि अगर आप इंटरमीडिएट पीसीबी से हैं तो आप फर्स्ट अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है बीएएमएस की। बीएएमएस एक डॉक्टरी डिग्री है जो बैचलर डिग्री कहलाता है। आप अगर बीएएमएस करते हैं तो मास्टर में आप एमडी कर सकते हैं। एमडी मीन्स होता है डॉक्टर इन मेडिसिन। ये आपके लिए फर्स्ट अपॉर्चुनिटी थी। चलो हम देखते हैं सेकंड अपॉर्चुनिटी। अगर आपको फर्स्ट नहीं पसंद है तो आप पीसीबी से इंटरमीडिएट है तो सेकंड आप बीएचएमएस कर सकते हैं। इसको करने से भी आप एक अच्छे डॉक्टर बन जाएंगे। अगर आपको सेकंड ऑप्शन नहीं पसंद है तो आप थर्ड ऑप्शन पर देखिए, आप अपने हिसाब से सिलेक्ट करिए कि आप इंटरमीडिएट में कितने अच्छे स्टूडेंट्स रहे हैं और कितना अच्छा मार्क्स आपने ऑब्टेन किया हुआ है। तो उसको देखते हुए आप इन सभी डिग्रियों के बारे में एडमिशन लेने की सोचें। थर्ड आप क्या कर सकती हैं, वी वी एस सी आप भी कर सकते हैं। ये भी बायोलॉजी से रिलेटेड स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आपको थर्ड नहीं पसंद है तो आप फोर्थ बी डी एस, जिससे डेंटल दांत के डॉक्टर बनते हैं, आप बी डी एस कर सकते हैं। बी डी एस हमारी बैचलर डिग्री है। आप बी डी एस को कंप्लीट करने के बाद यदि आपके पास मास्टर डिग्री आप लेना चाहते हैं तो एम डी एस आप कर सकते हैं। ठीक है, ये आपके लिए फोर्थ अपॉर्चुनिटी थी यदि आप इंटरमीडिएट पीसीबी से कर रहे हैं। अगर आप बहुत अच्छे स्टूडेंट्स हैं इंटरमीडिएट के और आप इन सभी जिस जितनी डिग्रियों के बारे में बताएं इनके बारे में आप नहीं इंटरेस्टेड हैं तो आपके पास एमबीबीएस की डिग्री है। एमबीबीएस, इसके लिए आपको पीएमटी की तैयारी करनी पड़ती है और पीएमटी का एग्ज़ाम देना पड़ता है। यदि आप पीएमटी की तैयारी कर पीएमटी का एग्ज़ाम देते हैं तो आपको जो कॉलेज मिलता है वो कॉलेज एमबीबीएस के लिए मिलता है। ध्यान से देखना, बेहतर रैंक लाने के लिए, लाने वालों के लिए। अगर आप एमबीबीएस करते हैं और एमबीबीएस जो हम करते हैं वो हमारी बैचलर डिग्री होती है। एमबीबीएस करने के बाद स्टूडेंट्स यानी डॉक्टर्स को दो ब्रांच से एमडी मास्टर डिग्री करने का मौका मिलता है। पहला एमडी है, दूसरा एमएस है। यदि आप एमबीबीएस के बाद एमडी करते हैं तो एमडी मतलब होता है डॉक्टर इन मेडिसिन। आप ऐसे डॉक्टर बनेंगे जो अपने पेशेंट को सिर्फ मेडिसिन से ही उनकी इलाज करेंगे। यदि आपका सर्जरी में इंटरेस्ट है, चीड़ फाड़ में, तो आप एमएस कर सकते हैं, मास्टर इन सर्जन, जिसका मतलब है मास्टर इन सर्जन, ठीक है। तो एमडी और एमएस आपके चाहने से मिलने वाली नहीं है, आपको इसके लिए भी अच्छा परफॉर्मेंस देना पड़ता है, आपको बेहतर एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है। आप एमबीबीएस के बाद एमडी या एमएस कर सकते हैं, उसके बाद स्पेशल डिप्लोमा आप ले सकते हैं, जैसे डीएम होता है, बहुत अच्छे अच्छे डॉक्टरों के पास ये सारी स्पेशल डिप्लोमाज होते हैं। अगर आप बेहतर स्टूडेंट हैं तो, अगर आपके पास इंटरमीडिएट में कम नॉलेज है, आपके पास पैसे की कमी है, तो आप पैरामेडिसल मेडिकल में एडमिशन ले सकते हैं। आपके लिए जो नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी है वो पैरामेडिकल की है। आप अगर पैरामेडिकल भी कर लेते हैं तो आपके लिए बेहतर कैरियर बन जाता है। अगर आपको पैरामेडिकल में भी इंटरेस्ट नहीं है, आपके पास पैरामेडिकल की फ़ीस सबमिट करने के पैसे नहीं हैं, या आप पढ़ने में थोड़े से परसेंटेज आपके वीक हैं, तो आप बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। बीएससी नर्सिंग भी एक ऐसा बैचलर डिग्री है जो आपको अच्छा खासा इनकम प्रोवाइड करा सकता है आपकी लाइफ में। अगर आप बीएससी नर्सिंग में भी इंटरेस्टेड नहीं हैं तो डिप्लोमा इन नर्सिंग आप कर सकते हैं। Diploma in nursing and BSc nursing, बस इतना फ़र्क है कि ये डिप्लोमा कोर्स है और वो डिग्री कोर्स है। बीएससी नर्सिंग डिग्री कोर्स है, डिप्लोमा इन नर्सिंग आपकी डिप्लोमा कोर्स है। अगर देखा जाए तो बीएससी नर्सिंग डिप्लोमा नर्सिंग से बेहतर होता है। ध्यान से समझिएगा मेरी बात। अगर आप इसमें भी इंटरेस्टेड नहीं हैं तो आप बीएमएलटी कर सकते हैं, ये भी बैचलर डिग्री है। आप इसका फुल फॉर्म गूगल कर सकते हैं, आप गूगल के बारे में, गूगल से इसके बारे में बेहतर जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको इन सभी डिग्रियाँ नहीं पसंद है, आप इन सब में नहीं जाना चाहते, तो आपके पास BSc botany, microbiology, zoology and chemistry, बहुत सारी बीएससी बैचलर डिग्री में आप पीसीबी इंटरमीडिएट के बाद एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप BSc bachelor degree botany, microbiology, zoology and chemistry से कर रहे हैं तो आप इसके बाद मास्टर डिग्रियों में एमएससी कर सकते हैं या आप एमएससी बायोटेक कर सकते हैं। अगर आप एमएससी करते हैं तो आपके पास एमफिल और पीएचडी करने का मौका मिलता है, लेकिन आप अगर एमएससी बायोटेक करते हैं तो एमटेक बायोटेक करने का आपको मौका मिलता है। अगर देखा जाए तो बीएससी के बाद आप इस वाले ब्रांच में अगर आप आते हैं तो आपको इस वाले ब्रांच से ज़्यादा अच्छा कैरियर मिलने वाला है। अगर आपको बीएससी के इस ब्रांच के बारे में इंटरेस्ट आप नहीं ले रहे हैं तो आप बीएससी होम साइंस भी कर सकते हैं। बीएससी होम साइंस वह स्टूडेंट्स करते हैं, ध्यान से सुनना, जिनका इंटरमीडिएट पीसीबी ब्रांच से बहुत ही कम नंबर, बहुत ही कम परसेंटेज इंटरमीडिएट में और बहुत ही वीक कैटेगरी के स्टूडेंट्स होते हैं, उनके लिए बीएससी होम साइंस है। अगर आप बहुत अच्छे बीएससी के स्टूडेंट्स हैं तो आपको एमबीबीएस करना चाहिए, आप पीएमटी दें। अगर आप थोड़े से वीक हैं तो आपको बीडीएस करना चाहिए या फिर आपको बीएएमएस करना चाहिए। अगर कहा जाए तो सेकंड में आपको बीडीएस एमडीएस कर लेना चाहिए। अगर आप इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए बेहतर वीडियो रहा है। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों में शेयर करें और मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप सभी के लिए बेहतर वीडियोज मैं पोस्ट करता रहूँगा। सभी स्टूडेंट्स को have a nice day and have a nice career after intermediate.